हेलो बच्चों नमस्कार। कंप्यूटर से top hundred important question daily wage आप लोगों को कंप्यूटर से टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस कवर कराए जा रहे हैं। तो आप लोगों को इस वीडियो को फुल वॉच करना है, यानी अंत तक देखना है, क्योंकि इस वीडियो को यदि आप लोग अंत तक देखते हैं तो इसमें बहुत कुछ आप लोगों को मिलेगा। सबसे पहला सवाल है, कंप्यूटर का आविष्कारक कौन माना जाता है? तो कंप्यूटर का आविष्कारक माना जाता है चार्ल्स बेबेज को, ऑप्शन सी सही है। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर दो, सबसे पहला कंप्यूटर का नाम क्या रखा गया था? जो सबसे पहले कंप्यूटर आया था उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था E N I A C, है ना, यानी एनिक बोल सकते हो। अगला सवाल है सवाल नंबर तीन, आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई थी? आधुनिक कंप्यूटर की खोज, तो आधुनिक कंप्यूटर की खोज हुई थी 1946 में, ऑप्शन यहाँ पर भी सी सही है। अगला सवाल देखते हैं सवाल नंबर चार, कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब से आई? तो कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति 1960, है ना, 1960 से आई थी, ऑप्शन यहाँ डी सही है। आगे बढ़ते अगले सवाल की तरफ, सवाल नंबर है पाँच, कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? अर्थात कंप्यूटर को हिंदी में क्या कहा जाता है? तो इसे सगणक कहा जाता है, है ना, सगणक, यानी कि ऑप्शन बी बिल्कुल इसके लिए सही हो जाएगा। अगला सवाल करते हैं सवाल नंबर छः, कंप्यूटर साक्षरता दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 2 दिसंबर को कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है। अगला सवाल है सीपीयू का अर्थ क्या है? सीपीयू, सीपीयू जिसे कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहा जाता है। अगला सवाल करेंगे, इनमें से कौन सा सर्च इंजन नहीं है? गूगल, याहू, है ना, या B A I D U या फिर वोल्फ्राम अल्फा। तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा वोल्फ्राम अल्फा, ये सर्च इंजन नहीं है। बाद बाकी गूगल, याहू और ये B A D I U, ये भी बदायू, ये भी सब सर्च इंजन है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, निम्न में से कौन कंप्यूटर की इकाई है? तो कंप्यूटर की इकाई कौन-कौन सी है? देखिए माउस भी है, कीबोर्ड भी है, स्कैनर भी है, यानी ये सभी इसके लिए राइट है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे, एक के बी कितने बाइट के बराबर होता है? अर्थात के बी की फुल फॉर्म होती है किलो बाइट, एम बी की होती है मेगा बाइट, टी बी की होती है टेराबाइट और पी बी की होती है पैराबाइट, और सबसे जी बी जो कि इम्पोर्टेंट है, जी बी की होती है गीगाबाइट। ठीक है, तो एक किलोबाइट कितने बाइट के बराबर होता है? सही आंसर हो जाएगा 1024 बाइट के बराबर होता है।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर ग्यारह की तरफ। सवाल नंबर ग्यारह है, एक मेगाबाइट अर्थात एम बी कितने बाइट के बराबर होता है? तो एक एम बी जो होता है वो एक हज़ार चौबीस के बी के बराबर होता है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। एक जी बी बराबर एक हज़ार चौबीस एम बी होता है। आगे बढ़ जाइए सवाल नंबर बारह की तरफ। एक जी बी अर्थात गीगाबाइट कितने बाइट के बराबर होता है? तो एक जी बी जो होता है दोस्त ये बराबर होता है एक हज़ार चौबीस एम बी के बराबर, है ना। एक हज़ार चौबीस एम बी के बराबर होता है एक गीगाबाइट। आगे बढ़ जाइए अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर तेरह, कंप्यूटरों में प्रयुक्त आईसी चिप किसकी बनी होती है? आईसी की फुल फॉर्म होती है इंटीग्रेटेड सर्किट, ठीक है। तो आईसी जो होती है वो किसकी बनी हुई होती है? ये सिलिकॉन की बनी हुई होती है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला सवाल है सवाल नंबर चौदह, इंटरनेट के पत्ते में जो होता है ना एच, है ना, एच टी टी पी, इसका मतलब क्या होता है? तो एच टी टी पी का मतलब होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, यानी डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। अगले सवाल की तरफ आ जाइए, सवाल नंबर चौदह। सवाल नंबर चौदह है, देखिए सवाल नंबर पंद्रह, किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्राय कौन सी होती है? जो बच्चे प्रयोग में लाते हैं उस भाषा को नाम दिया जाता है लोगो। अगला सवाल करते हैं, सवाल नंबर है सोलह, एक सुवाह, है ना, निजी कंप्यूटर जिसे पर्सनल भी बोल सकते हैं, जो आपकी गोद में रखने लायक छोटा सा होता है उसे क्या कहा जाता है? जो आप अपनी गोद में रख सकते हो तो उसे नोटबुक कंप्यूटर नाम दिया जाता है। विकल्प बी राइट है। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर सोलह पे, कोडा तरक एक कंप्यूटर प्रोग्राम है या फिर एक प्रोग्राम है, वह निम्नलिखित में से किससे प्रोग्राम का रूपांतरण है? तो किससे? तो देखिए ये है कोडातरण से मशीन तक प्रोग्राम का रूपांतरण है, विकल्प डी राइट है। आगे बढ़िए, अगला सवाल है सवाल नंबर अठारह, मल्टी प्रोसेसिंग है ना होती है, तो मल्टी प्रोसेसिंग जो होती है वो कहाँ पे एक से अधिक प्रोसेसर के द्वारा होती है, विकल्प बी बिल्कुल सही है। आगे बढ़िए, सवाल नंबर यहाँ है उन्नीस, निम्नलिखित में से ऑप्टिकल मेमोरी कौन सा है इनमें से? तो ऑप्टिकल जो मेमोरी होता है वो होता है सी डी रोम, यानी कंपैक्ट डिस्क। सी डी की फुल फॉर्म होती है compact disc, R O M की फुल फॉर्म होती है रीड ओनली मेमोरी। आगे अगला सवाल है सी पी यू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में कंट्रोल मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होता है? तो तीसरा होता है ए एल यू अर्थात अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। तो ऑप्शन यहाँ आपका सही हो जाएगा डी विकल्प।
आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 21 की तरफ। सीपीयू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, एएलयू यानी अर्थमेटिकल लॉजिक यूनिट, यह होते हैं। तो ये क्या होता है? सीपीयू के एएलयू में होते हैं तो रजिस्टर्स होते हैं, ऑप्शन यहाँ बी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते अगले सवाल पे, गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? सवाल नंबर 22, तो सही आंसर हो जाएगा एएलयू यानी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट का प्रयोग किया जाता है। आगे बढ़ते सवाल नंबर 23 की तरफ, एक हार्डवेयर डिवाइस जो डाटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है वो कौन सा है, उसे क्या कहा जाता है? तो एक हार्डवेयर डिवाइस जो डाटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है उसे नाम दिया जाता है प्रोसेसर। आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ, प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग होते हैं, कौन-कौन से? तो प्रोसेसर के एएलयू होता है, कंट्रोल यूनिट होता है और रजिस्टर्स होते हैं। तो विकल्प बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला सवाल, सवाल नंबर 25, सीपीयू और आईओ के बीच सिग्नलों के मूवमेंट को कौन दर्शाता है? तो कौन दर्शाता है? कंट्रोल यूनिट जो होता है वो दर्शाता है सिग्नलों के मूवमेंट को। आगे बढ़िए, कंप्यूटर की सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का फंक्शन है, तो कौन सा फंक्शन है इनमें से? गणनाएँ और प्रोसेसिंग करता है। क्या करता है कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग में यूनिट का फंक्शन? तो गणनाएँ और प्रोसेसिंग करता है। आगे बढ़ जाइए सवाल नंबर 27, निम्न में से कौन सा कंप्यूटर का बुनियादी कार्य नहीं है? तो भाई कंप्यूटर का बुनियादी कार्य कौन सा नहीं है? वो है टेक्स्ट को स्कैन करना, ये कंप्यूटर का बुनियादी कार्य नहीं है। आगे बढ़िए सवाल नंबर 28, परिचालन संपन्न करता है। तो परिचालन जो संपन्न करता है वो क्या संपन्न करता है? अर्थमेटिक। परिचालन संपर्क करता है अर्थमेटिक, याद रखो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, कंप्यूटर में अधिकांश प्रोसेसिंग किसमें होती है? तो जो कंप्यूटर में अधिकांश प्रोसेसिंग होती है वो सीपीयू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में होती है, विकल्प सी, क्योंकि इसे कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता? तो देखिए कंप्यूटर किसी के साथ में अंडरस्टैंडिंग नहीं करेगा, इसलिए बी विकल्प इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे बढ़ जाइए सवाल नंबर 31, प्रमुख मेमोरी किसके समन्वय से कार्य करती है? जिसे मेन मेमोरी कहा जाता है, या फिर जो प्रमुख मेमोरी होती है वो किसके समन्वय से कार्य करती है? वो तो वो सीपीयू के समन्वय से काम करती है, R A M random access memory. आगे बढ़िए, माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे क्या कहा जाता है? तो देखिए उसे माइक्रोचिप के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ जाइए, सवाल नंबर है 33, कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम होता है। तो कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम होता है वो होता है आउटपुट, है ना, इनपुट लेना आउटपुट निकालना।
आगे बढ़ते हैं, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है किसके द्वारा? तो इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण सीपीयू के द्वारा किया जाता है, यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के द्वारा। आगे देखिए, प्रोसेड डाटा को क्या कहा जाता है? जो प्रोसेड डाटा होता है उसे प्रोसेस कहा जाता है, विकल्प बी राइट है। आगे सीपीयू का मुख्य घटक है, तो सीपीयू का मुख्य घटक कौन सा है भाई? कंट्रोल यूनिट भी है, मेमोरी भी है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट भी है, यानी कि ये सभी सीपीयू के घटक हैं। आगे कंप्यूटर की क्षमता है, तो कंप्यूटर की देखिए, कंप्यूटर की क्षमता असीमित नहीं है, सीमित क्षमता है। हर किसी के बारे में पहले से पता है भी इतना ही कार्य कर सकता है। आगे बढ़िए, कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है? तो कंप्यूटर को कृत्रिम बुद्धि, क्योंकि बनाया ही व्यक्ति ने है तो कृत्रिम बुद्धि की संज्ञा दी गई है। आगे बढ़ते मनुष्य की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में होती है, तो कैसी होती है? देखिए, कंप्यूटर की तुलना में मनुष्य की जर्नल यानी कि सामान्य होती है, विकल्प ए बिल्कुल इस सवाल में राइट है। आगे बढ़ते मानव मन तथा कंप्यूटर में किसकी गति अधिक होगी? तो देखिए, जाहिर सी बात है, मानव मन और कंप्यूटर में मानव के मन की गति सबसे ज़्यादा होती है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर रहेगा इकतालीस, ईडीपी का पूरा रूप क्या होगा? तो ईडीपी का पूरा रूप जो होता है वो होता है इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग, ठीक है, ईडीपी। आगे बढ़िए, कंप्यूटर में सूचना किसे कहा जाता है? सूचना किसे कहा जाता है? तो एकत्रित जो डाटा होता है ना कंप्यूटर में, उसे ही सूचना कहा जाता है, इंफॉर्मेशन कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, कंप्यूटर में डेटा किससे कहा जाता है, है ना? कंप्यूटर में डेटा किसे कहा जाता है? तो चिन्ह व संख्यात्मक सूचना को डेटा कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा होता है? तो बता दिया ये सीपीयू के द्वारा होता है। अगला सवाल है सवाल नंबर 45, कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को क्या कहा जाता है? जो कंप्यूटर में जाएगा उसे क्या कहा जाएगा? तो देखिए, उसे इनपुट कहा जाता है, जो बाहर निकलता है उसे आउटपुट। आगे बढ़ते हैं, डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या होता है? डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ होता है वाणिज्यिक उपयोग के लिए जानकारी। अगला सवाल, एटीएम ऑटोमेटिक टेलर मशीन क्या होता है? तो ये एक ऐसा होता है भाई जिसमें बिना स्टाफ के आपको नकदी मिल जाती है, तो बिना स्टाफ के नकदी देने के रूप में काम करता है एटीएम। आगे बढ़ते कंप्यूटर प्रोसेस द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए जाते हैं, तो कौन परिवर्तित किया जाता है? डेटा, ठीक है, ऑप्शन बी सही है। आगे बढ़ते अगले सवाल पे, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हुए प्रोसेस करता है वो क्या कहलाता है? तो वो प्रोसेसर कहलाता है। आगे बढ़ जाइए, अगला सवाल, सवाल नंबर पचास, प्रथम गणना यंत्र कौन सा था? तो प्रथम गणना यंत्र था अबैकस, ऑप्शन यहाँ सी बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर इक्यावन की तरह तरफ, तो सवाल नंबर इक्यावन है, पैकमैन नामक सुप्रसिद्ध कंप्यूटर किस काम के लिए बनाया गया था? तो पैकमैन नाम का बनाया गया था, वो बनाया गया था खेल के लिए।
आगे बढ़ते हैं, किसने प्रथम मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण किया था? तो ये किया था ब्लेज पास्कल ने मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, किसने पंच कार्ड का आविष्कार किया? तो पंच कार्ड का आविष्कार आप लोग ढूंढ के बताइए किसने किया था पंच कार्ड का आविष्कार। अगला सवाल, सवाल नंबर चौवन, कंप्यूटर के बुनियादी संरचना का विकास किया था किसने किया था? कंप्यूटर के बुनियादी संरचना का विकास ये किया था चार्ल्स बेबेज। ऑप्शन यहाँ आपका सी सही है। अगला सवाल करते हैं, सवाल नंबर पचपन, इनमें से कौन सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर है? तो नाम है सुपर कंप्यूटर। ये सबसे तेज भी है, सबसे महंगा भी है, याद रखो। आगे बढ़ते अगले सवाल पे, सामान्य रूप से प्रयुक्त किया जाने वाला कंप्यूटर कौन सा है जिसे जनरली यूज़ कर लिया जाता है? तो उस कंप्यूटर का नाम क्या है? उस कंप्यूटर का नाम है डिजिटल कंप्यूटर। आगे बढ़ जाइए अगले सवाल पे, सी आर ए वाई क्या है? ये सी आर ए वाई क्या है? तो ये भी एक क्रे जो है, क्रे फोर्टीन, ये एक सुपर कंप्यूटर ही है। आगे बढ़िए अगले सवाल पे, मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर से शुरू हुआ? मल्टी प्रोग्रामिंग यानी कि ये हुआ था थ्री जी यानी थर्ड जनरेशन, तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटर से। आगे बढ़िए, विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर कब कब बनाया गया था? तो विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर बात है 1976 यानी 1976 की। अगले सवाल की तरफ बढ़िए, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम क्या था? जो भारत में बना उस कंप्यूटर का नाम था सिद्धार्थ। आगे बढ़ते हैं इसी क्रम में सवाल नंबर इकसठ की तरफ, सॉरी सवाल नंबर इकसठ है, सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा है? तो भाई आपको पता है सबसे तीव्र गति का जो कंप्यूटर होता है वो सुपर कंप्यूटर ही होता है। ठीक है, सुपर कंप्यूटर बिल्कुल सही है, इसका आंसर डी। आगे बढ़ जाइए सवाल नंबर बासठ की तरफ। सवाल नंबर बासठ है, माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? तो ये फोर्थ जनरेशन का है यानी चतुर्थ पीढ़ी का है माइक्रो प्रोसेसर। ठीक है भैया, आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ। भारत में निर्मित परम सुपर कंप्यूटर जो था, परम 1000 है ना, किस प्रकार का कंप्यूटर है ये? तो आपको पता होगा भाई ये एक सुपर कंप्यूटर है परम। आगे बढ़ते अगले सवाल पे, गणना संयंत्र अबेकस का आविष्कार किस देश में हुआ था? तो ये चाइना में हुआ था। ऑप्शन यहाँ आपका सी सही है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, I M A C है ना, एक प्रकार है, किस पर, किस किसका प्रकार है? एक मशीन है, है ना, इंटरनेशनल मशीन यानी कि मशीन का आ, एक प्रकार है I M A C. आगे बढ़ते हैं, सॉरी अरे सवाल नंबर छियासठ, एनालिटिक इंजन का निर्माण किसने किया था? तो एनालिटिक इंजन का जो निर्माण किया था ये किया था चार्ल्स बेबेज ने। आगे बढ़ते अगले सवाल की तरफ, सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग किसने किया था? तो पंच कार्ड का सबसे पहले प्रयोग किया था जोसेफ मेरी ने। अगले सवाल की तरफ बढ़ जाइए, कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका था? तो सबसे ज़्यादा जो विकास के क्षेत्र में योगदान था वो था वान न्यूमान का। अगले सवाल की तरफ बढ़ जाइए, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप यो आईसी बोलते हैं, इसका विकास किसने किया था? तो देख जो सिलिकॉन की बनी हुई होती है, इसका विकास कार्य किया था जे एस किल्बी ने। अगले सवाल की तरफ बढ़ जाते हैं, चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? तो इस पर आयरन ऑक्साइड की परत चढ़ाई जाती है चुंबकीय डिस्क पर। अगले सवाल की तरफ बढ़िए, डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर काम करता है? सवाल नंबर है इकहत्तर, जो डिजिटल कंप्यूटर काम करता है ये गणना के सिद्धांत पे काम करता है। अगला सवाल देखिए कि भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया था? तो ये किया था सी डी ए सी, इस संस्था ने सुपर कंप्यूटर का विकास किया था। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से सबसे तेज कौन सा है? सबसे तेज रजिस्टर्स होते हैं, सबसे तेज होता है रजिस्टर्स। आगे बढ़िए, किसने पहला electronic computer E N A I C ये बनाया था? तो याद रखना ये बनाया था Presper Eckert and John Mauchly ने। विकल्प यहाँ बी राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, डॉट मैट्रिक्स किस उपकरण की किस्म है? तो जो डॉट मैट्रिक्स है ये एक प्रिंटर है, सबसे तेज प्रिंटर लेजर प्रिंटर है। आगे बढ़िए, कीबोर्ड में फंक्शन की की संख्या कितनी होती है? तो कीबोर्ड में फंक्शन की की संख्या बारह होती है। आगे बढ़ जाइए, अगला सवाल, किस प्रिंटर द्वारा एक स्ट्रोक में एक अक्षर प्रिंट होता है? तो ये कौन सा है? वो है लाइन प्रिंटर। लाइन प्रिंटर जिसके माध्यम से एक स्ट्रोक में एक ही अक्षर प्रिंट होता है। अगला सवाल है, इनमें से इनपुट डिवाइस नहीं है। इनपुट डिवाइस कौन सा नहीं है? मैग्नेटिक टेप है, जॉयस्टिक है, मैग्नेटिक डिस्क है, मॉनिटर नहीं है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर कौन सा है? तो लेजर प्रिंटर जो सबसे तीव्र गति से काम करता है प्रिंटर। आगे बढ़िए, एल सी डी का पूरा रूप क्या है? एल सी डी इसका पूरा रूप क्या है? तो वह लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। अगला सवाल, सवाल नंबर इक्यासी। सवाल नंबर इक्यासी, कंप्यूटर के मेमोरी में डाले गए कार्य को प्रदर्शित करता है। कौन प्रदर्शित करता है कंप्यूटर की मेमोरी में डाले गए कार्य को? तो ये मॉनिटर प्रदर्शित करता है।
अगला सवाल है, गेम खेलना किससे आसान हो जाता है? तो गेम खेलना जॉय स्टिक से बहुत आसान हो जाता है। अगला सवाल, सवाल नंबर तिरासी, कंट्रोल शिफ्ट और अलर्ट को कौन सी कुंजियाँ कहा जाता है? तो इसे मॉडिफायर कुंजियाँ कहा जाता है। अगला सवाल, अधिकांश प्रोडक्ट्स पर प्रिंटेड लाइनों के पैटर्न को क्या कहा जाता है, है ना? तो अधिकांश प्रोडक्ट्स पर प्रिंटेड लाइनों का जो पैटर्न होता है उसे बारकोड नाम देते हैं। अगला सवाल है, ओ सी आर का पूरा रूप क्या है? ओ सी आर का पूरा रूप है ऑप्टिकल करेक्टर रिकग्निशन। अगला सवाल देखिए नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? तो देखिए कौन सा प्रिंटर भी है, मॉनिटर भी है, प्लॉटर भी है, टच स्क्रीन, ये आउटपुट डिवाइस नहीं है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, व्यक्तिगत कंप्यूटर जिसे पर्सनल कंप्यूटर कहते हैं हेतु सबसे साधारण स्टोरेज डिवाइस कौन सी है? तो वह है फ्लॉपी डिस्क। अगला सवाल करिए सवाल नंबर अठासी, मॉनिटर के डिस्प्ले आकार को कैसे मापा जाता है? तो उसे मापा जाता है डाय डायगोनली के माध्यम से। अगला सवाल, सवाल नंबर नवासी, कंप्यूटर में प्रिंटेड डायग्राम पाने के लिए यूज किया जाने वाला इनपुट डिवाइस कौन सा होता है? तो वो होता है स्कैनर। सवाल नंबर नवासी, कंप्यूटर में प्रिंटेड डायग्राम पाने के लिए स्कैनर का। नब्बे नंबर देखिए, पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था? तो पहला कंप्यूटर माउस जो बनाया गया था वो डगलस एंजवर्ड के द्वारा बनाया गया था, पहला कंप्यूटर माउस। ठीक है, ये कंप्यूटर माउस है। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जब पीसी अर्थात पर्सनल कंप्यूटर किसी डॉक्यूमेंट पर कार्य करता है तब डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से स्टोरेज होता है, ये कहाँ पे होता है? तो ये रैम आर ए एम यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी में होता है। कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी कहलाती है, तो जो भीतर की मेमोरी होती है वो कंप्यूटर की मेन मेमोरी होती है। आगे बढ़िए, फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी से संबंध रखता है? तो जो फ्लॉपी डिस्क है वो एक्सटर्नल मेमोरी से संबंध रखता है। रैम किस तरह की मेमोरी है? तो रैम जो होता है वो एक इसकी मेन मेमोरी है, मुख्य मेमोरी है। निम्नलिखित में से रैम नहीं है, तो रैम कौन सा नहीं? देखिए परम एक कंप्यूटर है, रैम फ्लैश, ये ये यहाँ पे सारी की सारी रैम है। आगे सेल फोन में किस प्रकार के स्टोरेज डिवाइस का प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है सी ए सी एच ई, है ना, ये वाला। आगे बढ़ते हैं, इंटरनल स्टोरेज किस प्रकार का स्टोरेज है? तो ये होता है प्राइमरी इंटरनल स्टोरेज, यानी बिल्कुल मेन वाला। आगे, किस मेमोरी में रखा डाटा बिजली जाते ही समाप्त हो जाता है? तो रैम में रखा डाटा बिजली जाते ही समाप्त हो जाता है। आगे बढ़िए, सीडी को कॉम्पैक्ट डिस्क के अलावा किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो इसे ऑप्टिकल डिस्क भी कहा जाता है, ऑप्टिकल डिस्क भी। लास्ट सवाल, सबसे कॉमन प्रकार की स्टोरेज डिवाइस कौन सी है? वो है मैग्नेटिक टेप, है ना, मैग्नेटिक सबसे कॉमन प्रकार की स्टोरेज डिवाइस है। तो हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट आपके इस वीडियो में भी हो गए। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। Thank you, bye bye, जय हिंद।